वंदे कृष्णम जगतगुरुम, वंदे कृष्णम जगतगुरुम, वंदे कृष्ण जगतगुरुम। युधिष्ठिर से अगला प्रश्न पूछते हैं यक्ष, सुख और शांति का रहस्य क्या है? पहले खुद विचार करो इस पे। इससे पहले कि हम युधिष्ठिर का उत्तर सुने, हम खुद विचार करते हैं। भगवान कहते हैं कि राग द्वेष वियुक्तैस्तु विषयान इंद्रियैश्चरन् आत्मवश्यैर्विधेयात्मा प्रसादम अधिगच्छति। प्रसाद का यहां मतलब है प्रसन्नता। कैसे आती है? राग और द्वेष से वियुक्त होने से आती है। क्या ये बात समझ सकते हैं हम कि पसंद और नापसंद मन की स्फुरणाएं मात्र हैं, स्पंदन मात्र हैं, स्वप्न मात्र हैं, जिसमें ये धारणा छिपी है कि इन इच्छाओं की पूर्ति से हमें सुख मिलेगा, शांति मिलेगी। इसी कारण से हम इच्छा द्वेष में पड़ते हैं ना। ये व्यक्ति मेरी बात सुन ले, क्यों नहीं मान रहा, इस काम में मुझे फायदा हो जाए, नुकसान नहीं होना चाहिए, मेरे को कोई अप्रिशिएट ही नहीं करता, मेरे पे कितने बोझ हैं, मेरा कोई बोझ ढोने वाला साथी नहीं है। पचास तरह के राग द्वेष हम पाले रखते हैं और उनको बहुत सत्य मानते हैं। तो भगवान क्या कह रहे हैं कि जब तक तुम राग द्वेष से वियुक्त नहीं हो जाते, राग द्वेष वियुक्त, और तब विषयान इंद्रिय चरण, तब अपने सारे कर्म, जो नियत कर्म है, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, वो आप निभाते हैं। पर इच्छाओं से मुक्त होकर तो क्यों निभाएँगे भाई हम, जब इच्छाएँ ही नहीं हैं तो? अर्जुन युद्ध क्यों करे अगर जीतने की भावना ही नहीं है उसमें? तो भगवान कहते हैं तू बेबस है, कर्म तो तू करेगा ही, तू चाहे जितनी ना नुकुर कर, जितना तू बकवाद कर, मैं जंगल में चला जाऊँगा, मैं संन्यास ले लूँगा, मैं हथियार छोड़ दूँ, ये लोग मुझे मार दें तो भी मैं खुश हूँ, जितनी मर्जी तू बकवास कर रहा है, पर असल में जो तेरे में खून दौड़ रहा है ना, वो क्षत्रिय का खून है। जो तुम्हारे अर्जुन में क्षत्रिय है, हम में कोई और होगा, कोई हाउस वाइफ है, कोई ऑफिस में काम करता है, कोई बिजनेस करता है, कोई पेंटर है, कोई सॉफ्टवेयर बनाता है, कुछ भी। तो जो कर्म का वेग है वो कर्म तो तुमसे करवाएगा ही, बिना कर्म के तुम रह नहीं सकते हो। जितनी मर्जी हाँक लो कि मैं, मैं सब कुछ छोड़ना चाहता हूँ अब तो, तुम भगवान कहते हैं तुम्हारी प्रकृति तुमसे करवाएगी, तुम्हारा स्वभाव है वो तुमसे करवाएगा। तो जब ऐसा है, उन्होंने कहा कर्म तो करने पड़ेंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटीज तो निभानी पड़ेंगी, जो भी कर्तव्य दिए गए हैं उनको या तो खुशी से निभा लो या ना खुशी से निभा लो, ये तुम्हारे हाथ में है। अगर तुम राग और द्वेष से वियुक्त होकर निभाते हो, उसको धर्माचरण बना के निभाते हो, सत्याचरण निभा बना के निभाते हो, एक पूजा की तरह निभाते हो, एक साधना की तरह निभाते हो, एक मन को पवित्र करने के रास्ते की तरह निभाते हो, एक अ-, अकर्तापन अभोक्तापन की प्रैक्टिस के लिए निभाते हो, एक निस्वार्थता की प्रैक्टिस के लिए निभाते हो, सहिष्णुता की प्रैक्टिस के लिए निभाते। अगर वो ही कर्म आप इन सब कारणों से करते हैं तो वो फिर नए कर्म बंधन नहीं बनाता है।
और तब भगवान कहते हैं तुमको प्रसाद की प्राप्ति होती है। दोनों तरह से इसको समझो। प्रसाद का एक अर्थ है शांति और प्रसन्नता। तुम्हारा मन वैसे ही शांत, तुमको चाहिए ही कुछ नहीं। तुम तो आनंद से भगवत भक्ति में, भगवत पूजा में, भगवत सेवा में लगे हुए हो। कोई स्वार्थ तुम्हारा अब रह नहीं गया। और कम से कम तुम ये तो चाहते हो कि रह न जाए। <clears throat> अगर है तो। तो क्या अर्थ हुआ कि तुम्हारे तुम्हारे को खिन्न होने की अब कोई गुंजाइश नहीं रही, परेशान होने का कोई कारण नहीं रहा। तो मन प्रसाद को प्राप्त करता है, प्रसन्नता को, शांति को प्राप्त करता है। और दूसरा प्रसाद भी मिलता है। भगवान ने यह भी कहा है कि तुम यज्ञ की भांति करोगे तो ये यज्ञ ही तुम्हारी कामधेनु गाय की तरह बन जाएगा। निस्वार्थता से करोगे तो ये कर्म ही कामधेनु, तुम्हारे को जो भी तुम्हारी जरूरतें होंगी वो पूरी ये यज्ञ ही करवाएगा, ये पूजा ही करवाएगी। तो उस तरह से भी प्रसाद मिलेगा। तो आप यज्ञ का अन्न, यज्ञ शिष्टाशिन अन्न, आप यज्ञ के अन्न की भांति आप सब कुछ ग्रहण करते हो। भोजन हुआ, घर हुआ, कपड़े हुए, जो भी वस्तुएँ हैं आपके पास, एंड जो भी लोग हैं आपके, भगवान का प्रसाद है, प्रसाद है, प्रसाद है, सिर आंखों पर। जो परिस्थिति उन्होंने दी उनका प्रसाद है, सिर आंखों पर। तो प्रसाद के दोनों मतलब समझे। भगवान ने कहा इस तरह से शांति होती है, और जब ऐसी शांति होती है तब क्या होगा, उसका फल क्या होगा? भगवान ने आगे कहा प्रसादे सर्व दुखानाम हानिरस्योपजायते, सारे दुखों की हानि हो जाएगी, खत्म हो जाएंगे। प्रसन्न चेतो च चेतसो ह्याशु बुद्धि पर्यवतिष्ठते। आशु का मतलब होता है शीघ्र अतिशीघ्र। जब तुम इस तरह से राग द्वेष छोड़कर प्रसन्न होगे तो शीघ्र अतिशीघ्र तुम्हारी बुद्धि पर्यवतिष्ठते, स्थिर हो जाएगी। तुम्हारी जो अंडरस्टैंडिंग है जो स्पिरिचुअल कॉन्सेप्ट्स तुम समझने की कोशिश कर रहे हो, उनको तुम धारण कर पाओगे, ग्रहण कर पाओगे। नहीं तो ये ऊपरी ऊपरी बातें ही रह जाती हैं वैसे अधिकतर लोगों के लिए। एक कथा सुन ली, एक डिस्कोर्स में चले गए, बस सुन के आ गए और फिर पल्ला झाड़ दिया। मंडप में गए, थोड़ी देर के लिए चप्पल बाहर छोड़ी थी, अंदर गए, कुछ सुना, वापस आए, चप्पल फिर से डाल ली, फिर से वही स्वभाव ग्रहण कर लिया, पल्ला झाड़ दिया, ठीक है ठीक है ठीक है। नहीं, हमारे लिए ये बात नहीं है, हमें धारण करना है और धारण मन के शांत हुए बिना होगा नहीं। मन का शांत होना आपके इच्छा और द्वेष से वियुक्त होने के बिना होगा नहीं। तो पूरा जीवन ही बदलना पड़ेगा, पूरा थिंकिंग, थॉट प्रोसेस ही बदलना पड़ेगा हमें। कर्तव्य तो करने हैं, पर अनासक्त रहकर। अनासक्ति और करुणा का एक मिश्रण चाहिए, ज्यादा लाग लपेट नहीं करनी है, सुखी दुखी नहीं होना है। इच्छा पूरी हो गई, सुख, सुखी हो गए, नहीं पूरी हुई दुखी हो गए। ये बहुत साधारण जीवन है। हमारे को समता का अभ्यास करना है हर परिस्थिति में और ठीक कर्म करते जाना है, बिना आग्रह, बिना अपेक्षा रखे। तो जब आपकी अंडरस्टैंडिंग स्थिर हो जाती है, उसके बाद क्या होता है, आपकी Meditation, आपका ध्यान गाढ़ा होता है। यानी कि मन के पीछे जो ये आवाजें चलती हैं, जो हलचल मची हुई है, वो शांत हो जाती है। उस स्थिति को सोचो एक बार फिर से, अपने खुद को, आपका जो बेस्ट वर्जन है उसको अभी आँख बंद करके इमेजिन करो। आप ध्यान में बैठे हैं बुद्ध की तरह, बुद्धोसी शुद्धोसी, तुम बुद्ध हो, तुम शुद्ध हो, निरंजनोसी, तुम निरंजन हो, पवित्र हो। इस बुद्ध होने की, निरंजन होने की, शुद्ध होने की जो चरम अवस्था है, अपने को वहाँ पर स्थित करो।
परिपूर्णतम तमम शांतम, उस जो श्री कृष्ण परिपूर्णतमम शांतम उस स्थिति में रहते हैं, अपने को भी उस स्थिति में इमेजिन करो कि बुद्धि अब स्थिर है, कोई लाग लपेट रहा नहीं, कोई राग द्वेष रहे नहीं, कोई पसंद नापसंद रही नहीं, एक सूखे पत्ते की तरह तूफान में जहाँ ले जाए। रामकृष्ण कहेंगे, माँ जहाँ बिठाएगी वहाँ बैठूँगा, जो कराएगी वो करूँगा, मैं तो यंत्र हूँ, वो चला रही हैं। तब सुख शांति होती है। अब देखें युधिष्ठिर ने क्या जवाब दिया। युधिष्ठिर कहते हैं, सत्य, सदाचार, प्रेम और क्षमा सुख का कारण है। इतनी छोटी सी एक वाक्य में पूरी बात कह दी। सत्य, सत्य केवल ये वर्बल सत्य नहीं, परमात्मा ही सत्य है। जगत मिथ्या है, मन की कल्पना है, ये सत्य। इच्छा द्वेष दुख देते हैं, ये सत्य। अहमता ममता केवल परेशानी खड़ी करती है, ये सत्य। सदाचार, वो जब सत्य को धारण करोगे तो सदाचार का मतलब सबके लिए कल्याण की भावना। प्रेम, क्षमा, ये सुख के कारण है। और दुख के कारण क्या है? असत्य, अनाचार। परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। इससे बड़ा अधम कोई नहीं जो दूसरों को पीड़ा देता है, जानबूझकर कष्ट देता है। और इससे बड़ा धर्म कोई नहीं, परहित सरिस, परहित, पर सबका हित चाहना और पर पीड़ा देना, उससे दूसरों को तो दोगे ही दुख, ये नहीं कि तुम खुश खुद खुश होगे। हाँ, थोड़ी सी अहंकार की पुष्टि आपको होती है कि मैं थोड़ा सुपीरियर हूँ, मैं उनको कंट्रोल कर सकता हूँ।
मेरे कहे से वो चलते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, मैं चाहूँ तो वो सुखी, मैं चाहूँ तो वो दुखी। बस केवल ये अहंकार की पुष्टि ही होती है, पर अंदर से आप भी भुन रहे होते हैं। तो असत्य, अनाचार, घृणा, क्रोध, ये सब अशांति के कारण हैं और इनका त्याग शांति का कारण है। भगवान से प्रार्थना करें दिल से, दिल की गहराई से, सब कुछ संसार को पीछे छोड़कर कि बस यही चाहिए मुझे, परम शांत मन, परम सुहृद हृदय, सबके लिए सुहृद, कल्याण की भावना और परमात्मा की भक्ति में पूर्णतया संलग्न। इस स्थिति से आपको हटाता क्या है? आपके आग्रह है, आपका क्वेश्चन है कि बच्चा अभी टीनेज में आया है और जिद्दी है, कई बार ऐसी बातें करता है जो ऐसे आचरण करता है जो ठीक नहीं है। उसके लिए वो समझ नहीं पा रहा है कि कितने दुखदाई होंगे ये, और वो सुनते ही नहीं हैं बच्चे आजकल के, तो क्या करें भाई? पहले तो बच्चे की बात बाद में करेंगे, खुद की बात पहले समझो। जब तक अपने सेंटर में आप अपने को स्थित नहीं करते हो, अपनी जो टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है उसको ठीक तरह से अपने को क्लैरिफाई नहीं करते हो, तब तक ये उलझने चलती रहेंगी। पहले उसको क्लियर कर लें। आप इस दुनिया में केवल बच्चे पालने के लिए नहीं आए हैं, ये एक साधन है जिसके द्वारा आपको मुक्ति मिलनी है, आपको पवित्रता मिलनी है, आपका उत्थान होना है, एवोल्यूशन होनी है आप।
बहुत ज्यादा अहमता ममता में नहीं पड़ना है हमको। वो अहमता ममता में न पड़ना ये साधना है। इसी के द्वारा, इसी साधना के द्वारा हम परम लक्ष्य को प्राप्त कर सकेंगे। और ये ये परिस्थितियाँ हैं, आज ये बच्चे की परिस्थिति है, कल पति की परिस्थिति थी, उससे पहले पेरेंट्स की परिस्थिति थी, कुछ फ्रेंड्स थे, कभी इसकी वजह से परेशान हो रहे थे, कभी उसकी वजह से। तो ये एक पैटर्न है जो रिपीट हो रहा है आपके जीवन में। उस पैटर्न को जो बार-बार दोहराया जा रहा है उसको ठीक करें। पहले तो अपने लक्ष्य को निर्धारित करें, और लक्ष्य आपका अंदरूनी है, बाह्य नहीं है, बाहरी नहीं है। फिर से लक्ष्य है परम शांत मन, परम पूर्णता की स्थिति, अनुभव। हाँ, अब इस स्थिति में रहते हुए अब बच्चे को देखना है। आपने वो कभी YouTube खोलना और सर्च करना कि कैटरपिलर बटरफ्लाई कैसे बनता है, क्या स्ट्रगल होती है उसके अंदर। जो भी बच्चा मां के गर्भ से निकलता है, आपका जो पूरा ध्यान है उसके शरीर के ऊपर होता है, जो एक स्थूल चीज है। आपका ध्यान ये नहीं होता, आपको समझ नहीं होती है कि इसका एक सूक्ष्म शरीर है। जैसे स्थूल शरीर बड़ा होता है, उस तरह सूक्ष्म शरीर भी ग्रो करता है, मन बुद्धि भी ग्रो करते हैं। पर मन बुद्धि के जो ग्रोथ है उसकी लिमिटेशंस हैं, जो तीन गुणों को, तमस, रजस और सत्व को लेकर वो पैदा हुआ है, जो एक स्वभाव को, जो उसका पिछले जन्म में स्वभाव था, अभी तक का स्वभाव था, वो उसको लेकर पैदा हुआ है। अभी वो कैटरपिलर की स्थिति में है, अब वो स्ट्रगल करेगा। जो टीनेज की स्थिति तक आते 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 ना, वो स्ट्रगल करता है और उसको एक बटरफ्लाई, एक तितली बनना है। पर वो तितली के कई रूप हो सकते हैं। जो बटरफ्लाई से तितली बनेगी वो एक बुद्ध बन सकती है, राम बन सकती है, एक आइंस्टाइन बन सकती है, एक रविंद्रनाथ टैगोर बन सकती है, या एक दुराचारी व्यक्ति बन सकती है, या एक बहुत साधारण व्यक्ति बन सकती है। वो तितली कैसा, उसका क्या प्रारूप होगा, वो डिपेंड करता है कि वो कौन से तीन गुणा का कॉम्बिनेशन लेके पैदा हुआ है। उसके अनुसार ही वो अपना, अपनी उड़ान भरेगी बाद में, वो तितली। तो जो ये टीनेज की अवस्था है, वो कैटरपिलर बटरफ्लाई बन रहा है, वो अपने को फ्री करने का प्रयास कर रहा है, स्ट्रगल चल रही है उसमें। और वो स्ट्रगल क्या डायरेक्शन क्या है, जो भी गुण लेके वो पैदा हुआ है उसी के अनुसार वो खेलेगा, उसी के अनुसार वो तितली उड़ेगी। अब किसे क्या पता है कि ये वाली पर्टिकुलर तितली सारी जिंदगी बहुत ही साधारण व्यक्ति की तरह निकाल देगी। राग द्वेष में पैदा, बच्चे पैदा हुए उनके कारण सुखी दुखी हो रहा है, जॉब के कारण सुखी दुखी हो रहा है, किसी ने कुछ कह दिया उसके कारण सुखी दुखी हो रहा है, इसने किसी को कुछ कह दिया वहाँ सुखी दुखी, अभी शादी में गया तो नाच रहा है, अभी किसी बातम में गया तो दुखी हो रहा है, रो रहा है। एक साधारण जिंदगी निकालेगा या असाधारण बनेगा, किसे मालूम है। अब अगला क्वेश्चन आता है, ये बात समझ के आपका कर्तव्य क्या है? आपको सही इंफॉर्मेशन शेयर करनी है उससे, कहीं कहीं जरूरत हो तो थोड़ी फर्मनेस दिखाने की, बिना क्रोधित हुए, बिना इरिटेट हुए, खिन्न हुए, बिना चिल्लाए आपको उसको सही मार्ग दिखाना है। अब दो पॉसिबिलिटीज हैं, वो आपकी बात मान जाएगा या नहीं मान जाएगा। दोनों परिस्थितियों में अब आपकी साधना ये है कि आप अपना मन शांत रखें। अगर उसको दुख पाकर सीखना है, परेशान होकर आगे बढ़ना है तो ऐसा ही सही। अगर उसको आपकी बात सुनकर समझकर इमीडिएटली सीखना है तो ऐसा ही सही। पर आपके बहुत आग्रह करने से, मारने पीटने से, चीखने चिल्लाने से चीजें कोई बदलती नहीं है खास।
और आजकल का जमाने में तो ऐसी स्थिति आ गई है कि आपके मुँह पर जवाब दिया जाएगा, बस मुझे और नहीं सुनना है, मुझे और मत बताओ, बहुत हो गया, अपना ज्ञान अपने तक रखो, मेरे पर मत झाड़ो। मुँह पे बोला जाएगा आपको, और न भी बोला जाए तो इशारों से बता दिया जाएगा, और आप स्वतः ही उस स्थिति में पहुँच जाओगे जहाँ आपको लगेगा कि अब मेरा बोलना, सलाह देना ठीक नहीं है। तो कुछ भी हो, एक टाइम तक आपको डायरेक्शन देनी है, आपको सही रास्ता दिखाना है, उसके बाद आपको मुट्ठी खोलना भी आना चाहिए। तितली को उड़ना है, वो अपनी ही तरह से उड़ेगी, अपनी ही तरह से वो ग्रो करेगी। अब ग्रो करेगी या नीचे जाएगी, किसको क्या मालूम है। अपना कर्तव्य कर्म करना है। ये बहुत मुश्किल बातें बोल रहा हूँ मैं, आसान नहीं है इसको फॉलो करना, पर मैं समझता हूँ कि हम सब जो यहाँ दो चार दस लोग इकट्ठे होते हैं वो इन बातों को डिजर्व करते हैं, इनके लायक हैं, वो इनको समझेंगे, वो जीवन में उतार सकते हैं। दूसरी एक और बात है, इससे अलग नई बात है कि भाई कोई ऐसा व्यक्ति है जो बहुत तामसिक प्रवृत्ति का है, झूठ बोलता है, मक्कारी करता है, चीटिंग करता है, लोगों को परेशान करता है, किसी से उधार ले लेता है, वापस नहीं करता है, बहाने मारता है, आपके साथ भी हजार झूठ बोलता है और आपका बड़ा सगा रिश्तेदार है, दसियों बार उसने अपने प्रॉमिस तोड़े हैं, बार बार वो अपना तमस रिपीट करता है और अचानक एक दिन आ जाता है और आपसे प्रार्थना करने लग जाता है कि मेरे को तो भाई इतने पैसे चाहिए, बहुत ही जरूरी है। भाई क्या जरूरी है, मैंने किसी से लोन लिया था और वो मेरे घर की एक चीज उठाकर ले गए हैं कि लोन वापस नहीं दोगे तो तुम्हारी ये चीज हम तुम्हें नहीं देंगे, हमारी कार ले गए, अब मुझे अपनी कार छुड़वानी है, तुम पैसे दे दो। देखो यहाँ पर भी भगवान ने आपको बड़ी क्लियरली इंस्ट्रक्शंस दी हैं। तीन तरह के गिफ्ट्स बताए गए हैं, दान कह लो, गिफ्ट कह लो, हेल्प कह लो।
तामसिक दान या तामसिक गिफ्ट या तामसिक हेल्प क्या होती है? गलत व्यक्ति को गलत समय पे गलत गिफ्ट दे देना, जिससे उसका उत्थान नहीं होगा, तो वो और गर्त में गिरेगा। बिना सोचे समझे, अब मांग रहा है, रो रहा है, चलो दे देते हैं, मेरा पीछा छोड़े, मेरे को सिरदर्दी नहीं करनी है इसके साथ। आप क्या क्या कर रहे हो इससे? आप उसके उस गलत स्वभाव को तूल दे रहे हो और उसको सपोर्ट कर रहे हो। नहीं करना है। हाँ, ये मैं समझता हूं कि आपका रिश्तेदार है, आपका वो चाहे रिश्तेदार हो या ना हो, अगर खाने पीने की दिक्कत है तो राशन डाल दो घर पे, दाल दे दो, रोटी दे दो, आटा दे दो, चावल दे दो, गैस दे दो, चीनी दे दो, जो भी बेसिक चीजें हैं, उतने तक तो समझ आती है। पर ऐसे व्यक्ति को कार छुड़वाने के लिए पैसे नहीं देने हैं, वो तामसिक हेल्प है, वो तमस का पुतला है, तुम उसके तमस को समर्थन दे रहे हो। उसी तरह राजसिक हेल्प होती है कि आप देते हो पर दिल आपका भारी है देने के लिए, देने के वक्त, और वापस में आप कुछ चाहते हो। जैसे होता है ना, बड़े-बड़े पंडाल लगते हैं, डिस्कोर्सेज होते हैं, जगराते होते हैं और अनाउंसमेंट्स होती हैं कि भाई जैन साहब ने दो लाख दे दिए और जैन साहब फूले नहीं समा रहे हैं। और फिर दूसरी तरफ से आवाज आती है कि नहीं, बागड़ी साहब ने पांच दे दिए। अब जैन साहब का मुंह छोटा सा रह जाता है, बागड़ी ने तो पांच लाख दे दिए। क्योंकि वो देना किस लिए हो रहा था कि उस समाज में आपका मान बढ़े। इसको राजसिक दान कहते हैं, राजसिक हेल्प कहते हैं। और अहंकार भी है इसके अंदर आपका। भगवान कहते हैं सत्कार मान पूजार्थम, सत्कार के लिए, मान के लिए, मेरी पूजा अर्चना हो, इसके लिए जो तुम कर्म करते हो वो राजसिक कर्म है। भारी दिल से कर रहे हो, देना नहीं चाहते हो, वो वाली हेल्प। तीसरी होती है सात्विक, सही व्यक्ति और सही समय और सही हेल्प, जो उसकी सचमुच में जरूरत है। आप सोच समझ के वो चीज आप उसको हेल्प, वो मांग भी नहीं रहा पर आपके दिल में है कि नहीं ये इस समय इसको इसकी जरूरत है, आप बिन मांगे देते हो और देते हुए आपको प्रसन्नता हो रही है।
अनुपकारिणे शब्द का आप वापस में कोई उपकार नहीं चाह रहे हो, अनुपकारिणे भगवान ने कहा। देशे काले च, देश सही होना चाहिए, काल सही होना चाहिए, व्यक्ति सही होना चाहिए, और वो हेल्प भी उसी के अनुसार सही होनी चाहिए। आप ये नहीं कि आप किसी प्राइम मिनिस्टर को जाके आप हजार रुपए दे रहे हो कि मैंने बहुत बड़ी हेल्प कर दी, उसको इसकी जरूरत नहीं है। एक अरबपति को जाके आप थोड़े से पैसे दे दोगे, उसको इसकी जरूरत नहीं है। किसी को धन की जरूरत होगी, किसी को आपके समय की जरूरत होगी, आपकी करुणा की, आपके प्यार की जरूरत होगी, किसी को किसी चीज की नॉलेज की जरूरत होगी, अंडरस्टैंडिंग की जरूरत। हर एक व्यक्ति की जरूरतें अलग हैं, आपको बुद्धि का इस्तेमाल करना है। पर अभी इस प्रकरण में जो अभी जो हम जिस जिस चीज पे बात कर रहे थे कि तामसिक हेल्प नहीं करनी है, और उसमें अपने मन को आपको खराब करने की जरूरत नहीं है कि हाय मैं तो हेल्प नहीं कर, कर पाई, मैंने मना कर दिया उसको। यहां पर द्वंद्व छोड़ दो, आपने ठीक किया। गलती केवल यह है कि आपने बिना सोचे समझे ऐसा किया। सोच समझ के करते तो और चीज में निखार आ जाता। जब परीक्षित पैदा हुआ तो वो रोया नहीं, क्योंकि अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र छोड़ा हुआ था और उसने ये संकल्प लेके छोड़ा था कि पांडवों के कुल का नाश हो जाए। तो परीक्षित के ऊपर छोड़ा था, वो गर्भ में था। अब भगवान उसके चारों तरफ उसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं ब्रह्मास्त्र से, गर्भ में ही। अब जब वो बाहर आया तो रोए, रो नहीं रहा, तो सबको लगा कि मरा हुआ बच्चा पैदा हुआ है। भगवान श्री कृष्ण की तरफ तो हर चीज में उनकी तरफ देखते थे, ये वासुदेव ये क्या हुआ भाई, आप कुछ करो, आप इसको जीवन दो। तो भगवान वासुदेव क्या कहते हैं कि अगर मैंने जीवन में कभी कोई झूठ नहीं बोला तो ये बच्चा अभी रो पड़ेगा। और परीक्षित रो पड़ा, उसमें जीवन आ गया। अब सब भगवान की तरफ देख रहे हैं कि तुमसे बड़ा झूठा कोई नहीं, भीष्म पितामह को झूठ से मरवाया, कपट से मरवाया, द्रोणाचार्य को कपट से मरवाया, फिर कर्ण को कपट से मरवाया, दुर्योधन को कपट से मरवाया। और तुम कहते हो तुमने कभी झूठ नहीं बोला, हमें समझ नहीं आ रहा। अब भगवान वहाँ एक्सप्लेन करते हैं कि ऐसा सत्य जो अधर्म को सपोर्ट करे वो सत्य नहीं है, वो असत्य है। और ऐसा असत्य जो धर्म को सपोर्ट करे वो असत्य नहीं है, वो सत्य है। तो आपको यहाँ पर विचार करना पड़ेगा। जब युधिष्ठिर झूठ बोलते हैं, वो झूठ भी नहीं बोला था उन्होंने, अश्वत्थामा मारा गया, फिर उन्होंने आगे जो सेंटेंस मिला बोला कि हाथी था, पर जब तक उन्होंने हाथी बोला तब तक वो शंख बज गए और द्रोणाचार्य के कान तक वो बात नहीं पहुँची। अब युधिष्ठिर इस गम में मरे जा रहे हैं कि हाय मैंने झूठ बोला, हाय मैंने झूठ बोला। श्री कृष्ण अगर ये झूठ बोलते उनको गम नहीं होता, क्योंकि उनको मालूम है सोच समझ के प्लान करके कि ये धर्म के उत्थान के लिए जरूरी है। भगवान ने क्या कहा है? यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। मैं युग युग में जन्म लेता हूँ धर्म की स्थापना करने के लिए। जब जब अधर्म का उत्थान होता है और धर्म नीचे चला जाता है तो वापस मेरे को धर्म को ऊपर उठाना पड़ता है। तो अगर भगवान ये झूठ बोलते उनमें ग्लानि नहीं होती, क्योंकि बहुत क्लैरिटी है क्यों बोला है उन्होंने झूठ। युधिष्ठिर बोलता है तो सबकी बातों में आके बोलता है, उसके ऊपर विचार नहीं करता, विवेक पूर्वक वो झूठ नहीं बोल रहा है, और वो झूठ बोल भी नहीं रहा, एक हल्के से मुँह से कह दिया नहीं नहीं वो तो हाथी मरा है, उसके बाद भी उसको ग्लानि होती है, तो उसका ये झूठ झूठ माना जाएगा। भगवान का भीष्म पितामह के लिए जो भी उन्होंने करा, या द्रोणाचार्य के लिए करा, या कर्ण के लिए, या दुर्योधन, वो उनका झूठ भी झूठ नहीं माना जाएगा। तो मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपने किसी की हेल्प नहीं करी क्योंकि वो बहुत तामसिक व्यक्ति है और वो सारी चीजों को वो गटर में डाल देगा, आपकी जो हेल्प भी कर रहे हो उसको भी शायद ड्रग्स लेने में उड़ा दे, मालूम नहीं क्या क्या करेगा उससे वो, और उसकी जो मक्कारी है उसको बढ़ावा मिलेगा। तो सोच समझ के करो इसको, मन के अंदर क्लैरिटी लाओ, तो वो आपको, आपने कहा ना कि बाद में रिग्रेट ना हो, रिग्रेट इसीलिए होगा, युधिष्ठिर को भी हुआ था बाद में रिग्रेट, भगवान को नहीं हुआ था, क्योंकि उसने सोच समझ के नहीं किया था, और भगवान तो सब कुछ ही सोच समझ के करते हैं। तो अगर उस समय नहीं सोचा था तो अभी मैं कोशिश कर रहा हूं कि इसके ऊपर सोचो कि ये स्टेप ठीक था क्योंकि ये धर्म संगत था। वापस युधिष्ठिर की बात जो उन्होंने यक्ष से कही, एक बार रिपीट करते हैं। सुख और शांति का रहस्य क्या है? सत्य, सदाचार, प्रेम, क्षमा। ये सुख और शांति का रहस्य है। ओम श्री कृष्णार्पणमस्तु, श्री रामकृष्णार्पणमस्तु। हरि ओम तत्सत। प्रणाम प्रणाम।